हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ, महादेव से प्रार्थना करती हूँ, महाकाल से प्रे करती हूँ कि बाबा आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। अब बोलिए मेरे साथ तीन बार, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जी हाँ दोस्तों, चलिए वीडियो का टॉपिक आपने समझ ही लिया होगा। बाबा महाकाल का आशीर्वाद आपके ऊपर हमेशा बना रहे। इसी के साथ वीडियो की हम शुरुआत करेंगे दोस्तों। देखेंगे कि आपके भाग्य में कितनी शादी लिखी है, आपके जीवन का जो अनसुना सच है वो आज हम आपको बताने वाले हैं। आपको चुनना क्या है, महाकाल बाबा का नाम लेकर या जिस भी शक्ति को आप मानते हैं, जिस भी ईश्वर को आप मानते हैं, उनका नाम लेकर दिल पर हाथ रख के आपको रिलैक्स होना है। सबसे पहले तो तीन बार आपको ओम, लंबी सांसों में तीन बार आपको ओम बोलकर रिलैक्स होना है। तीन बार आप लॉन्ग टर्म तक, जब तक आपसे सांस रुके तब तक आप ओम बोलिए तीन बार, रिलैक्स हो जाइए बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद में वीडियो को स्टॉप कर दीजिए। पहले आप तीन बार अच्छे से ओम बोलकर वीडियो पहले स्टॉप कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आप इन दोनों नंदी में से कोई एक नंदी चूज़ करिए, माइंड को रिलैक्स करके। जो भी नंदी आपको अच्छा लग रहा हो, वाइट वाला, ब्लैक वाला, जो भी आपको अच्छा लग रहा हो वो एक नंदी आप चूज़ कर लीजिए। उसके बाद आप ईश्वर से प्रे करिए, बाबा से प्रे करिए, जिस शक्ति को मानते हैं उनसे प्रे करिए कि इस वीडियो के माध्यम से हमें सही और स्पष्ट जानकारी मिल जाए, हमें ये पता चल जाए कि हमारी शादी कब होगी, हमारी शादी में कोई अड़चने आ रही है तो क्यों आ रही है, साथ ही हमारे भाग्य में कितनी शादी लिखी है, हमारा तलाक हुआ तो क्यों हुआ, आखिर हमारी लाइफ में अड़चने क्यों आ रही है, हमारे जीवन का जो अनसुना सच है, जो सही और स्पष्ट जानकारी वो इस वीडियो के माध्यम से आपको मिल सके, ऐसी आप ईश्वर से शक्ति से प्रे करिए। और हम भी भगवान से प्रार्थना करेंगे कि बाबा आपके माइंड के सारे माइंड के डाउट्स क्लियर कर दे इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। इसके साथ ही कमेंट सेक्शन में राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय माता दी और हर हर महादेव जरूर लिखेगा। साथ ही आपको वीडियो कैसी लगी, गुड या बैड, यह भी हमें ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों हर हर महादेव का नाम लेकर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आज हम आपको एक बात बता देते हैं कि जो वीडियो एक जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं कि ये सभी पर सही साबित हो। अगर आपने फर्स्ट नंबर चूज़ करा, आपको लग रहा है कि ये चीज़ मेरे ऊपर फिट नहीं हो रही है, तो आप सेकंड नंबर भी चूज़ कर लीजिए। सेकंड नंबर भी एक बार पढ़ लीजिए, हो सकता है गॉड की तरफ से आपको कोई संकेत मिला हो, वो सेकंड नंबर में हो, फर्स्ट आपने गलती से चूज़ कर लिया तो एक बार आप सेकंड नंबर भी देख लीजिएगा। हम चाहते हैं कुल मिलाकर आपकी लाइफ में पॉजिटिव एनर्जी आए, आपको सही गाइडेंस गॉड की तरफ से मिल सके, सही संकेत आपकी लाइफ में मिल सके। तो चलिए दोस्तों भगवान का नाम लेकर वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर हर महादेव। पहला नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है, पहले नंबर का नंदी, उसके लिए देखते हैं गॉड की तरफ से क्या गाइडेंस उन्हें मिली है, साथ ही टेरो कार्ड्स क्या कह रहे हैं इनके बारे में। देखिए दोस्तों, आपके बारे में टेरो कार्ड्स बता रहे हैं कि जब भी आपने ज़िंदगी में किसी से सच्चा प्यार करने की कोशिश करी है, आपको हमेशा धोखा मिला है, उस बंदे ने आपकी केयर नहीं करी है। आप दिल से हमेशा सबसे प्यार करते हैं और जिससे भी आप प्यार करते हैं उस व्यक्ति के लिए आप सब कुछ त्यागने को तैयार होते हैं, सब कुछ छोड़ने को तैयार हो जाते हैं, यहाँ तक कि अपने पेरेंट्स को भी छोड़ने को तैयार हो जाते हैं। लेकिन वो बंदा आपकी केयर नहीं कर पाता है, वो बंदी आपकी केयर नहीं कर पाती और यही बात आपको गुस्सा कर जाती है और आपका रिलेशन लॉन्ग टाइम तक नहीं चलता है। फिर सेकंड टाइम आपका फिर किसी और से अफेयर होता है और फिर यही कंडीशन वहाँ पर डाउट। तो दोस्तों इस बात को आपको समझना होगा कि आपका रिलेशन चल क्यों नहीं रहा, आखिर क्या रीज़न है। उसका रीज़न हम आपको बताते हैं। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि आपका बहुत ज़्यादा रिलेशन में सीरियस होना, एक तरफ से बहुत ज़्यादा सिंसियर हो जाते हैं आप किसी भी रिलेशन को लेकर, डाउट किस्म के आप, आपके दिमाग में डाउट चलता रहता है। साथ ही आप बहुत ज़्यादा कॉल सामने वाले को लगाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, बार-बार फ़ोन लगा लगा के ये कराया नहीं, वो कराया नहीं, खाना खाया नहीं, पानी पिया नहीं, बहुत ज़्यादा परेशान वो बंदा आपसे हो जाता है, बहुत ज़्यादा इरिटेट होने लग जाता है वो बंदा, चाहकर भी चाहकर भी वो आपसे ढंग से बात नहीं कर पाता क्योंकि आप उसे बहुत ज़्यादा परेशान कर देते हैं। आपको सबसे पहले अपनी गलतियों को समझना होगा। आज हमारा अगर रिलेशन किसी से टूट रहा है या हमारी शादी नहीं हो पा रही है या हमें कोई अच्छा जीवन साथी नहीं मिल पा रहा है, तो उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ यही है दोस्तों कारण कि हम में कुछ ना कुछ कमी है, हम में कोई ना कोई गलती है। क्योंकि देखिए इतनी पूरी दुनिया भरी पड़ी है, हमारे लिए क्या एक व्यक्ति नहीं बना है इस दुनिया में, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे कर्म आड़े आ रहे हैं, हमारी सोच आड़ी आ रही है। अब करना क्या है, आपको एक उपाय मैं बताती हूँ दोस्तों। आपको आपको सोमवार करने हैं। सबसे पहले तो आपको सोमवार करने हैं, कम से कम आपको ग्यारह सोमवार करने हैं। ग्यारहवें सोमवार के दिन गाय को चारा खिलाना। अब हो सके तो हर सोमवार को आप गाय को चारा खिलाएं। शिवलिंग पर रोज जल चढ़ाएं। सुबह नौ बजे से पहले नहाकर आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना। शाम को छः बजे बाद शिवजी के पास जाकर वहाँ पर महामृत्युंजय मंत्र का आपको जाप भी करना है। सोमवार के दिन करें तो बहुत अच्छी बात है, और डेली अगर आप कर सके तो सोने पे सुहागा। ठीक है, ये चीज़ आप करके देखिएगा। अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, आपको जीवन साथी अच्छा नहीं मिल रहा है, आपके प्यार में रुकावटें आ रही है, आपकी शादी नहीं हो पा रही है, या कहीं आपकी तलाक जैसी नौबत आ रही है, विवाह आपका हो चुका है पर बहुत सारी अड़चनें आ रही है, तो आपको शिवजी को प्रसन्न करना है। शिवजी को प्रसन्न करने के लिए दोस्तों जो भी आप दिल से करेंगे वो सब मान्य है। बस दिल में श्रद्धा रखिए, विश्वास रखिए, आस्था रखिए और दिल साफ रखिए। कोई बेर दिल में नहीं होना चाहिए। अगर आप गलत है और फिर भी आप सामने वाले को बोलते हैं कि तू गलत है, तू सही होना चाहिए, भले ही मैं गलत हूँ, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। पहले आप अपने आप को सही साबित करिए, उसके बाद दूसरों की गलतियाँ खोजें। इसके साथ दोस्तों एक चीज़ और हम आपको बताना चाहेंगे कि आपकी ज़िंदगी में अगर अभी तलाक की कंडीशन नौबत आ रही है तो टेंशन मत लीजिए। बिना सोचे समझे अगर वो व्यक्ति गलत है और आपको लग रहा है कि हाँ इस व्यक्ति के साथ मेरा जीवन नहीं है तो तलाक ले लीजिए। आपकी शादी एक ऐसे बंदे से होने वाली है आगे जो बहुत अच्छा रखेगा, बहुत अच्छी आपकी लाइफ चलेगी। बिना सोचे समझे तलाक ले लीजिए। बस इतना जान लीजिएगा कि इस व्यक्ति ने आपको क्या दिया और क्या नहीं दिया। कहीं आपके ज़िद के कारण आप ये रिलेशन ख़त्म तो नहीं कर रहे। वो व्यक्ति अगर आपको इम्पोर्टेंस दे रहा, आपकी केयर कर रहा, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझता है, वो आपको घर पर लेकर आया, लेकिन आपकी ज़िद की वजह से, आपके गुस्से की वजह से अगर आप उस रिलेशन को तोड़ रहे हैं तो ये भी ठीक नहीं है। पहले रिलेशन को समझिए कि इसमें गलती किसकी है, घर वालों से, बड़ों से सलाह लीजिए, उनके सामने सही बात रखिए आपके रिलेशन की, कि क्योंकि जो बात होती है पति पत्नी की आपस में वो एक दो कमरे में होती है और वो बात सही अगर बड़ों के सामने प्रेजेंट हो जाए सही तरीके से तो वो हमें सही सलाह दे सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको सही तरीके से बतानी। देखिए आपकी शादी तो वैसे एक ही लिखी है, अभी तक जिनकी शादी नहीं हुई है उनके लिए तो हम यही कहना चाहेंगे कि आपकी एक शादी लिखी और वो शादी भी आपकी बहुत बेस्ट होगी। बस जो उपाय हमने आपको बताया वो उपाय आप करिएगा, बहुत अच्छा जीवन साथी मिलेगा आपको, लाइफ टाइम तक आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस अंडरस्टैंडिंग बनाए रखिएगा, आपका जीवन साथी क्या चाहता है, उन्हें क्या पसंद है, आपका नेचर अगर आपको कुछ चेंज करना पड़े तो वो भी आप करके देखिएगा, बहुत अच्छी आपकी लाइफ चलेगी। इसी के बाद जिनकी डिवोर्स की कंडीशन चल रही है, अगर वो ये उपाय करेंगे तो वो कंडीशन भी उनकी सही हो जाएगी, उनकी लाइफ में फिर से प्यार वापस से दोबारा लौट आएगा। लेकिन अगर वो चाहते हैं कि रिलेशन यहीं ख़त्म हो जाए तो बिल्कुल आप कर दीजिए। अगर आपको उस रिश्ते में कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है तो कर दीजिए ख़त्म। आगे जाके आपको सेकंड मैरिज भी आपकी हो सकती है और बहुत अच्छा आपका रिलेशन चलेगा। साथ ही दोस्तों आपको यह भी समझना होगा कि हर वक्त हमारी सोच को हम दूसरों पर नहीं थोप सकते। कहीं ना कहीं हमें सामने वाले की सोच को भी समझना होगा, हमें उसकी अंडरस्टैंडिंग को भी समझना होगा, उसे क्या पसंद है क्या नापसंद है, ये चीज़ें भी हमें समझनी होगी, तभी जाकर हम रिलेशन में अच्छे से अंडरस्टूड हो पाएंगे और अच्छे से उसे निभा पाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं सेकंड नंबर की। सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है, यूनिवर्स उन्हें क्या संकेत दे रहे हैं, बाबा महाकाल की तरफ से उन्हें क्या संकेत मिल रहा है, साथ ही यह भी बताएंगे Tarot card उन्हें क्या कहना चाहते हैं। देखिए सबसे पहले तो हम आपसे यह कहना चाहेंगे दोस्तों कि अपना नज़रिया थोड़ा सा चेंज कर ले, अपनी सोच जो है आपकी दूसरों के प्रति वो आपको चेंज करनी होगी। अपने जीवन साथी के प्रति आप क्या सोचते हैं? आप ये सोचते हैं कि वो आपके हिसाब से ढल जाए, आप जो चाहे वो वो करें, आप जैसा जैसा बोलते जाएं वैसा वैसा वो करते जाएं, तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों। सभी को आप अपने हिसाब से नहीं ढाल सकते, कुछ परिवर्तन हमें अपने अंदर भी लाने होंगे। हमें ये समझना होगा कि मेरी कौन सी ऐसी बात है जो उन्हें पसंद नहीं है, उनकी ऐसी कौन सी बात है जो मुझे पसंद नहीं है। तो ये चीज़ आपको आपस में अंडरस्टैंडिंग बिठाकर समझनी होगी और करनी होगी। क्योंकि देखिए पहिया जो गाड़ी जो रहती है जीवन की, वो दोनों पहियों के ऊपर चलती है, तो दोनों पहियों को अंडरस्टैंडिंग रखनी होगी, पति को भी समझना होगा, पत्नी को भी समझना होगा। इसी के साथ अगर दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा गलत है, वो नहीं समझ पा रहा, तो आपको बड़ों का इस पे बीच बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए, बड़ों से बात करनी चाहिए, उन्हें समझाना चाहिए, ये कंडीशन है, उनकी सलाह मार्गदर्शन पर ही आपको आगे निर्णय लेना चाहिए। इसी के साथ जिन लोगों की शादी नहीं हुई है, जो बहुत अच्छा हमसफ़र चाहते हैं, लाइफ पार्टनर चाहते हैं, उन्हें भी हम यही कहना चाहेंगे कि सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि आपकी ज़िंदगी में जो भी व्यक्ति आए उसके लिए आपकी कितनी इम्पोर्टेंस है, आखिर आप उनके लिए क्या है, वो आपके लिए क्या है, आपको ये समझना होगा। उसके बाद आपको ये समझना होगा कि व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में क्यों आया, उसके पीछे क्या मकसद है। देखिए, आपकी शादी तो एक ही लिखी है, लेकिन किसी कारणवश आपके गुस्से की वजह से, आपकी ज़िद की वजह से, आपके स्वभाव की वजह से, आपके ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से कभी-कभी ऐसा होगा दोस्तों, कहीं हालात ऐसे बन जाएंगे कि आपकी डिवोर्स तक की नौबत आ सकती है। लेकिन टेंशन मत लीजिए, अगर आपने लाइफ में सेक्रीफाइस करना चालू कर दिए, अपने लाइफ में अंडरस्टैंडिंग चालू कर दी, आपने अपने पार्टनर को समझने की अ, कोशिश करना चालू कर दी, अपने गुस्से पर कंट्रोल करना चालू कर दिया, अपने ईगो को साइड में अगर आप रखेंगे और समझेंगे किसी बात को, तो आपकी जो लाइफ है बहुत अच्छे से चलेगी, बहुत अच्छा लाइफ पार्टनर, केयरिंग पार्टनर आपको मिलेगा। साथ ही आपकी लाइफ बिल्कुल एक नंबर, एक तरफ से देखा जाए तो बहुत अच्छी आपकी लाइफ चलेगी। लेकिन उसके लिए आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करना सीखना होगा। अपने गुस्से पर कंट्रोल करके देखिए दोस्तों, आपकी लाइफ बहुत अच्छे से चलेगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आप गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाते, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है आप। ये ज़िद्दी स्वभाव ही आपको हमेशा दिक्कत देता है और इस स्वभाव की वजह से आपका रिलेशन ख़राब हो रहा है। आप किसी की ऊंची बात सहन नहीं कर पाते हैं। कोई दिक्कत नहीं, अभी जो समय चल रहा है अगर वो ख़राब चल रहा है तो उस समय को जाने दीजिए, थोड़ा रुकिए, विराम करिए, रेस्ट करिए। अगर कोई आपसे नाराज़ है, आपका पार्टनर आपसे नाराज़ है, बहुत ज़्यादा गुस्सा है, बहुत ज़्यादा प्रेशर है उनके ऊपर काम का और वो आपको बहुत ज़्यादा चिल्ला चोट कर रहे हैं, तो सुन लीजिए, दो मिनट सुन लीजिए। आप चुप रहेंगे तो आपका कुछ नहीं जाएगा। सुन लीजिए, उस बात को ख़त्म होने दीजिए, उनके दिमाग को ठंडा होने का इंतज़ार करिए। उसके बाद देखिए दोस्तों आप कितना फ़र्क पड़ता है। वो खुद समझेंगे, जब उनका दिमाग ठंडा हो जाएगा तो वो खुद समझेंगे कि हाँ सही में उनसे कोई ना कोई गलती ज़रूर हुई थी। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई हो लाइक करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।